ठीक है, इस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बदलाव हो गया है। अगर आप अपने फ़ोन को अंडर warranty रिपेयर करवाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपके फ़ोन का warranty 2 साल का हो, अगर आप चाहते हैं आप अपने फ़ोन का warranty extend करवा लें, तो गाइस इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि यहाँ पे warranty extend कराने की जो पॉलिसी है वो पूरी तरह से चेंज हो गई गाइस। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि आप जो है अपने फ़ोन का warranty एक साल के अंदर extend करवा सकते हो। अगर आपका फ़ोन तीन सौ पैंसठ दिन लिए हुए नहीं हुआ है तो आप अपने फ़ोन का warranty extend तीन सौ पैंसठवें दिन, मतलब साल के आखिरी दिन, एक साल होने के आखिरी दिन भी करवा सकते हो। लेकिन गाइज ये जो रूल है, ये जो पॉलिसी है warranty extend करवाने की, वो पूरी तरह से बदल गई है गाइस। यहाँ पे मैंने Samsung के ऊपर ये वीडियो बनाया था जहाँ पे मेरे पास Samsung galaxy M51 है, जैसा कि आपको पता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा गाइस तो आप जो है आई बटन में मैं अटैच कर रहा हूँ, उसको आप जाके देख सकते हो, क्योंकि गाइस उस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि किस टाइप की warranty फ्री में कवर होती है, अगर क्या होगा जब हम लोग को पैसा देना पड़ेगा warranty के बाद भी, और अगर क्या होगा तो हम लोग को जो है फ़ोन फ्री में रिपेयर होके मिलेगा warranty में। यहाँ पे सीन कुछ ऐसा हो गया है कि पहले जो है आप अपने फ़ोन का सेकेंड ईयर वाला warranty अगर आप extend करवाना चाहते हो, मतलब कोई भी फ़ोन एक साल का warranty देता है, फिर आप उसको एक साल और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो, तो गाइस आपको जो है फ़ोन को लिए लेने के बाद फ़ोन को लेने के बाद एक साल के अंदर warranty extend के लिए अप्लाई कर सकते हो, जैसे कि Samsung मेंबर्स एप्लीकेशन के थ्रू आप कर सकते हो warranty extend. और वहीं पे गाइस कैसे extend करते हैं उसके लिए भी मैंने जो है एक वीडियो बनाया हुआ है, तो आई बटन में उसको भी मैं अटैच कर रहा हूँ, आप जाके देख सकते हो गाइस। और यहाँ पे गाइस सीन ऐसा है कि अब जो है एक साल के अंदर आप नहीं करा सकते गाइस, आपको जो है फ़ोन लेने के तीन महीने बाद extend करवाना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि आपके फ़ोन का warranty 2 साल का हो ना कि एक साल का हो, तो आपको फ़ोन लेने के तीन महीने के अंदर, जैसे गाइस मान लीजिए अगर मैंने दिसंबर में 2020 दिसंबर में फ़ोन ख़रीदा है, तो मुझे दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फरवरी मतलब तीन महीने के अंदर गाइस मुझे warranty extend करवा लेना पड़ेगा, मतलब 90 डेज़ के अंदर। पहले क्या था गाइस, आप 12 महीने के अंदर कभी भी करवा सकते हो सेकेंड ईयर का, लेकिन अब जो ये रूल है वो पूरी तरह से चेंज हो गया गाइस कि अगर आप चाहते हो कि आपका फ़ोन जो है वो दो साल के लिए कवर्ड रहे और जो warranty extend का प्राइस है वो भी बहुत ज़्यादा कम रहता है, करीबन गाइस आप हर कंपनी का अलग अलग रहता है, 400 से 800 या फिर 900 रुपये ही लगते हैं, उससे ज़्यादा नहीं लगते। कितने पैसे लगते हैं Samsung के ऊपर, उसके लिए भी पर्टिकुलर वीडियो जो है अप्लाई करने वाले में मैंने बताया था, तो आई बटन वाले वीडियो को आप ज़रूर से देखना गाइस। और ये बड़ा बदलाव गाइस आप जो है अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर कर देना, क्योंकि गाइस बहुत लोग मेरा जो वीडियो देखते हैं वो यही सोच रहे होंगे अभी तक कि 12 महीने के अंदर हम लोग कभी भी जो है extend करवा लेंगे, लेकिन गाइस जो पॉलिसी है वो पूरी तरह से चेंज हो गई है। जहाँ पे गाइस मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आए कि आपने बोला था कि 12 महीने के अंदर हम extend करवा सकते हैं, लेकिन अब extend का ऑप्शन नहीं आ रहा है, हम extend नहीं करवा पा रहे हैं। तो गाइस मैंने कस्टमर केयर में बात किया कॉल करके, तो उन्होंने बताया कि पॉलिसी अभी चेंज हो गई है। पहले 12 महीने के अंदर warranty जो है एक साल और एक्सटेंड हो सकता है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आपको तीन महीने के अंदर ही warranty extend करवाना पड़ेगा, मतलब 90 डेज़ के अंदर। तो गाइस एकदम क्लियर कट रही है। अगर आपके पास Samsung का फ़ोन है तो यहाँ पे Samsung कंपनी के कस्टमर केयर से मैंने बात करी, बाकी अदर कंपनी का मुझे बहुत अच्छे से नहीं पता। अगर अदर कंपनी का है तो अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट करो, मैं पता करके उस कंपनी के बारे में वीडियो ज़रूर से बनाऊंगा। लेकिन गाइस Samsung का अगर आप कोई भी smartphone यूज़ करते हो तो तीन महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर आपको जो है, अगर आपको 2 साल का warranty चाहिए, एक साल का नहीं चाहिए, तो आपको तीन महीने के अंदर warranty extend करवाना पड़ेगा। होप गाइस आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, मैं क्या कहना चाहता हूँ सारा कुछ यहाँ पे मैंने बता दिया है आपको। बाकी प्रीवियस वीडियो आप जरूर से देखना गाइस, आपको और ज़्यादा क्लियर कट हो जाएगा। वहीं पे गाइस अगर आपको कोई भी Samsung से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियोस चाहिए तो गाइस मेरे प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो, जहां पे internet speed बढ़ाने से लेके एप्लीकेशन ऑन नहीं हो रहा है उसका तक मैंने सोल्यूशन दे दिया है। बहुत अच्छी अच्छी जो है मैंने स्टेप्स यहाँ पे बताई हुई है प्लेलिस्ट में, बहुत अच्छे अच्छे कारनामे मैंने करे हैं जो आज तक किसी ने नहीं किए गए। इस तो नया नया हूँ, सपोर्ट करो, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट मैंने दिए हैं जहाँ पे गाइस प्रैक्टिकली मैंने करके दिखाया है कि आपका internet speed बढ़ सकता है, और भी बहुत कुछ मैंने करके दिखाया गाइस। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.